हेलो प्रेंट्स मैं सुस्मा कोहार वेल्कम टो माई चैनलर नीटिंग लेशन प्रेंट्स आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुन्दर कॉलर नेक और फुल बाजुवाला पॉंचु बना कर लाई हूँ इंटरेस्टिड हैं तो वीडियो को एंड तक देखिए तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया गया है ये देखिए फ्रेंट्स इस पॉंचु को बनाने के लिए मैंने ये थ्री प्लाई वाली उन ली है और इसमें मैंने ये नो नंबर की सलाई ली हुई है अगर आप भी इस थ्री प्लाई वाली उन से बनाना चाहती है तो नो नंबर की सलाई ले लीजिए और अगर आपकी उन नॉर्मल हो तो आप उसमें दस नंबर की सलाई ले लीजिए उन चाहे आपकी प्लाई वाली हो चाहे आपकी नॉर्मल हो आपने इस तरह से पांच फंदे डाल लेने न्यू बोरन बेबी से लेकर अगर आप अपने साइज तक के लिए के पोंचू बनाना चाहती हैं तो भी आपको इसकी स्टार्टिंग पांच ही फंदे से करनी है फंदे डालने के बाद पहली सलाई सीधी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए देखिए इस तरह से धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरा उल्टा ही बना दीजिए तो ये पांच फंदे मैंने इस तरह से सीधी साइड से उल्टे बना लिए अब आज इसकी उल्टी साइड से, उल्टी साइड से भी आप इन पांच फंदों को इस तरह से उल्टा बना दीजिए, यह दो सलाई बनाने के बाद अब इसमें हमें फंदे बढ़ाने हैं, तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा कि कैसे करना है, यह देखिए, यहां नीचे से आपने ऐसे सलाई डाल लेनी है, और एक फंदा ऐसे उल्टा बना दीजिए, अब यह जो पांच फंदे हैं, इन में से एक उल्टा बना दीजिए, धगा पीछे और बीच के तीन सीधे, एक, दो, और यह तीन, अब धगा अपने तरफ कीजिए, और यह फंदा आप उल्टा बना द तरफ कीजिए, अब एक फंदा हमने इस साइड से बढ़ा लिया है, और इस साइड से भी हमें फंदा बढ़ाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां नीचे से इस तरह से एक फंदा उठाएंगे, और इसे ऐसे लेके उल्टा बना देगे, अब आज यह इसकी उल्ट साइड पर उल्टी साइड से अब इस पूरी सलाई को आप उल्टा ही बनाईए देखिए क्योंकि दो फंदे बढ़ाई हैं तो साथ हो गए हैं दो तीन च्यार पांच छे और ये साथ इस तरह से ये फंदे बनाने के बाद अब आज ये इसकी सीधी साइड पर सीधी साइड प और यहा पर उल्टा बना देंगे अब अब आप पीछह कीजिये जो हमने पहली बार फंदा बढ़ाया था इसे अब सीधा बना दीजिए धागा अपनी तरफ कीजिए पांच में से ये पहले जो फंदा है ये उल्टा हो गया धागा पीछहую और तीन पंदे सीधी सीधे एक दो और ये तीन धागा अपनी तरफ और ये वाला फंदा उल्टा अब धागा पीछे ये फंदा हमने बढ़ाया था तो इसको हम सीधा बनाएंगे अब इस फंदे को उतारना नहीं है ऐसे ही धागे को अपनी तरफ लेकर आना है और एक बार इसे उल्टा बना देंगे और सलाई से उतार देंगे उल्टी साइड की जो सलाई है वो पूरी उल्टी ही बनाने है उल्टी सलाई बनाने के बाद अब आज ये इसकी सीधी साइड पर सीधी साइड पर फिर से हमें यहां से फंदा बढ़ाना है ये देखिए इस फंदे के नीचे से ऐसे सलाई डाल लेजिए और ये एक फंदा आप उल्टा बनाईए जिर देखे इस तरह से इसके नीचे से ऐसे स्लै डालने है और इसे उल्टा बना दीजिए धागा पीछे कीजिए और ये जो दो फंदे हमारे बढ़ाई हुए हैं इनको सीधा बनाईए एक और ये दो अब धागा अपनी तरफ कीजिए ये दिखे ये जो पांच फंदे हमने स्टार्टिंग में डाले थे उसमें से ये एक उल्टा है धागा पीछे और तीन सीधे एक दो और ये तीन धागा अपनी तरफ और ये एक फंदा उल्टा अब धागा पीछे कीजिए ये दिखे ये दो फंदे हमने बढ़ाए थे इन्हें अब सीधा बनाएंगे एक और ये दो अब इस फंदे को सलाई से उतारेंगे नहीं धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और इसे एक बार उल्टा बनाएंगे और उतार देंगे उल्टी सलाई इसकी आप फिर से पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए उल्टी सलाई बनाने के बाद आज ये इसकी सीधी साइड पर फिर से हमें फंदे बढ़ाने हैं फंदे इसी तरीके से बढ़ेंगे देखे इसके नीचे ऐसे सलाई डालेंगे और ये जो हम फंदा ब दैखिए यह जो उल्टा फंदा दिख रहा है इसे इस तरह से उल्टा बनाएंगे धागा पीछे, अब तीन सीधे एक, दो और ये तीन धागा अपनी तरफ और ये एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और ये जो पढ़ाई हुए फंदे हैं इन्हें सीधा बनाएंगे 1, 2, और ये 3, अब इस फंदे को सीधा बनाने की बाद इस फंदे को ऐसे ही रहने देंगे, धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और इसे एक बार उल्टा बना देंगे, अब उल्टी से लाई इसकी फिर से पूरी उल्टी बनाईए, एक फंदा यह पर और एक फंदा यहां पर अब यह फंदे हमें तब तक बढ़ाती हुए जाना है जब तक इस पॉंचु की जो यह चोड़ाई है जिस किसी के लिए भी आप बना रही है उसकी चैस्ट के हिसाब से यह चोड़ाई उसकी कंप्लिट ना हो जाए इसमें मैंने 50 फंदे इधर औ आप उसमें फंदे तब तक बढ़ाती जाएगा जब तक इसकी यह चोड़ाई पूरी ना हो तो मैं इस तरह से फंदे बढ़ाती हुए इसकी लेंथ जो है यहां तक होएगी जो मेरी यहां 105 फंदे बनेंगी 50 तरगे 50 तरगे और 5 यह तब तक बनाके फिर आपको इसमें आ 15 फंदे बढ़ा रहे हैं यहां तक यह जैसे कि अब मैंने यह 13 फंदे हो गए मेरे इसमें। जब आपके यह 15 फंदे हो जाए तब आपने क्या करना है तीन से 4 लाइ के बाद जैसे 15 फंदे होने के बाद एक बार उल्टी साइड से भी आप इधर से फंदा बढ़ा तो आपके ये जो फंदे होंगे ये थोड़े से जादा हो जाएंगे और उनके हिसाब से इनकी चोड़ाई complete हो जाएगे तो इस पॉंचो में अब मैं आपको 105 फंदे होने के बाद दिखाती हूँ ये देखे फ्रेंट्स इसमें मैंने सारे फंदे बढ़ा लिये हैं और फंदे बढ़ाने के बाद देखे इस तरह से इसकी लेंध यहां तक हो चुकी है अब हमें क्या करना है ना तो हमें फंदा इधर से बढ़ाना है और ना ही इधर से बढ़ाना है आप बिना फंदे बढ़ाए इसे मैं दो इंच तक ऐसे ही बना लूँगी ये देखिएगा यहां से यहां तक यह मैंने दो इंच बनाया हुआ है अगर आप इसे भी बढ़ा बनाना चाहती हैं तो आप तीन इंच तक इसे बना लीजिए और बिल्कुल छोटे बच्चों के ल इनच बनाओ लंग आहेते हैं अ को इसे मैं दो इंच तक बनाना चाहते हैं तो यहां से इसके आरल की बनाना चाहती है लेकिन अगर आप भी मेरी तरह इस तरह से डबल कलर से बना रही हैं तो यहां से इतना मैं इस धागे को कट कर दूंगी और इसमें वाइट कलर के धागे को जोइंट कर दूंगी यह देखे प्रेंट्स इस तरह से मैंने यह वाइट कलर का धागा यहां पर जोइंट कर लिया ह अब क्या करना है? दो सिलाई हम पहले वाइट कलर से बनाएंगे इसमें वाइट कलर सीधी साइड से ही लगाना है तो ये जो 50 पंदे हैं ये आपको इस तरह से सीधे सीधे ही बनाते हुए जाना है और पचास फंदे के बाद जो बीच में ये एक फंदा उल्टा है ये उल्टा बनाना है फिर ये तीन सीधे हैं तो सीधे और ये एक उल्टा है तो उल्टा और आगे के जितने फंदे हैं वो सारे सीधे बनाते हुए इस सलाई को कम्प्लीट कर देना है ये देखे फ्रेंट्स सीधी साइड की सलाई को बनाने के बाद अब उल्टी साइड की जो सलाई है वो आप पूरी उल्टी उल्टी बना कर कम्प्लीट कर दीजिए ये देखे फ्रेंट्स इस तरह से वाइट कलर से मैंने इसकी दो सलाया बना ली है और फ्रेंट्स आपको इसमें एक ध्यान ये रखना है कि जैसे कि ये चोड़ाई आपकी पूरी हो जाए लेकिन चोड़ाई पूरी होने के बाद जो हमने ये दो इंच बनाया है इसमें अगर आपकी ये लेंध पूरी ना हो रही हो जितनी आपने नीचे तक इस पूर्चो की लेंध रखनी है तो आप इसे और ज़्यादा बना लीजिए बिना फंदे बढ़ाई क्योंकि चोड़ाई हमारी पूरी हो चुकि है फिर हमें इसकी लेंध करनी है जितनी आरम होल तक की चाहिए तो दो की बजाए इसे ढ़ाई या तीन इंच आप बना लीजिए वो आप देख लीजिएगा कि आप जिसके लिए बना रही है उनकी हाइट के अनुसार ये बना की नहीं बना अब इसकी आज ये कटिंग पर कटिंग देखे कैसे करनी है इस तरह से पिछे की साइड से दो फंदे में ऐसे स्लाई डाल लीजिए और यहाँ पर दो फंदे का आप एक कर दीजिए अब ये सारे फंदे आप सीधे बनते जाएगा और बीज में यहाँ पर ये जो उल्टा फंदा है ये उल्टा ही बनेगा और ये तीन सीधे हैं तो ये सीधे ही और ये एक फंदा यहाँ पर हमने जो उल्टा रखा हुआ है ये ऐसे ही उल्टा बनता जाएगा तो मैं इस स्लाई को लास्ट में दो फंदे रहने तक ऐसे ही बना लेती हूँ ये देखे फ्रेंट्स पूरी सलाई को मैंने बना लिया है लास्ट में दो फंदे बचे हैं आगे की साइड से इन दो फंदे में ऐसे सलाई डाल लेना है और दो का एक कर देना है अब एक फंदा इधर से कम हो गया है और एक फंदा इधर से कम हो गया है उल्टी सलाई इसकी प फिर से हमें इसी तरह से इसमें फंदा घटाना है ये देखे एक और ये दो फंदे इस तरह से लेंगे और पीछे की सैड़ से डालके यहां दो एक कर देंगे अब ये जूंदे सीधrator सीध्य इहां सीधा बनाते जाएंगे जो बीच में एक फंदा उल्टा और फिर तीन सीधे और एक उल्टा आता है वो उसी तरह से बनाएंगे और लास्ट के दो फंदे रहने तक इस स्लाई को कम्प्लीट कर लेंगे ये देखे फ्रेंट्स इस तरह से इस स्लाई को बनाते हुए जब लास्ट में आपके दो फंदे बच्चे है तो इन में आप इस तरह से आगे के साइड से स्लाई डालके दो का एक कर दीजिए तो यहां से इसकी एक कटिंग होने शुरू हो गई है इस पॉंचो में बैक और फ्रेंट के जो पार्ट है वो सेम बनते हैं आरम होल की जब कटिंग शुरू होती है तो जो फ्रेंट पार्ट है इसमें हमें कॉलर के लिए जो गले की घटाई है वो करनी है लेकिन जो back part है उसमें हमें ऐसे ही घटाई करते हुए जाना तो सबसे पहले आप इसका back part बनाएए जिससे आप इसकी घटाई करते हुए जाएंगी जैसे कि आप छोटे बच्चों के लिए बना रही हैं 5-6-7 साल के बच्चों के लिए तो आप यहाँ पर 35 या 37 फंदे रहने तक इसी तरह से घटाते जाएगा 33 भी रख सकती है अगर आपके फंदे कम हो तो नहीं तो 35 या 37 रख लीजिएगा थोड़े जे और बड़े बच्चों के लिए बना रही हैं तो 49-41 इस तरह से कर लीजिएगा मैंने इसमें यहाँ पर 43 फंदे रहने तक ऐसे ही इसकी ये कटिंग की है तो यह इसका बैक पार्ट है बैक पार्ट की इसकी पूरी कटिंग हो चुकी है हर सीधी साइड पर एक फंदा यहाँ से और एक फंदा यहाँ से घटाते हुए जाना है उल्टी सलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी अब यहाँ पर इसके 43 फंदे होने के बाद इसको मैंने छोड़ दिया है और यह है इसका फ्रेंट पार्ट तो फ्रेंट पार्ट में जब हम इसकी एक खटाई कर रहे हैं तो जो अब हमने कोलर गले की इसकी खटाई करनी है तो बैक पार्ट के आप जो लैंट है वो नाप लीजिएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक यह जो यह लैंट है यह मेरी यह 7 इंच बची हुई है तो 7 इंच में से मैं पहले 3 इंच बनाऊगी cents पिर मैं आपको आपको जो कोलर की घटाई करनी है वो कैसे करनी है और ये वाले जो सीधे फंदे हैं, इनको सीधा बनाते गई हैं. ये जो बीच में एक उल्टा, तीन सीधे और एक उल्टा फंदा हमारा है, ये पांच फंदे इस सिलाई पर मैंने उल्टे कर दिये हैं, ये सीधे वाले भी और ये उल्टे वाला भी, क्योंकि यहां से हमें कोलर की घटाई करनी है, तो ये देखिए, ये मैंने पांच उल्टे बनाई हुए है और आगे के सारे फंदे सीधे बनाते हुए ठीक ऐसे ही हमें यहां भी दो का एक करना है फिर उल्टी सिलाई पूरी उल्टी जाएगे अब आज यह इसके सीधी साइड पर सीधी साइड पर फिर से हमें वही करना है एक फंदा यहां पर घटाना है दो का एक कर देना है फिर उल्टी सलाई इसकी पूरी उल्टी बना देनी चार शलायों में ये दो लाएने आ गई है अब हमें क्या करना है यहां से दो का एक करना है और दागा अपनी तरफ कीजए और यह जो पाँच फंदे हैं इन्हें बाहिंड इजिए तागहा अपनी तरफ करके दो फंदे का एक कर दिजिए और इस फंदे को आप हल्का सा लोज रखिए इसी सलाई में वापस लिजिए अगले वाला फंदा इसके साथ लेकर दो का एक कर दीजिए इसे फिर से इस लाइपर ले लीजिए और फंदे को हलका सा लूज रखिए इस फंदे को लीजिए और दो का एक कर दीजिए अब फिर से इसे वापस लीजिए और ये देखिए दो का एक कर दीजिए चार फंदे बाइंड ओफ हो चुके हैं और ये वाला फंदा जो है इस सीधे वाले फंदे के साथ लेंगे तब हमारे यहां पांच फंदे बाइंड ओफ हो जाएंगे यह देखिए इस तरह से यह पांच फंदे यहां पर बंद हो गए है अब यहां से हमें गले की घटाई गटाई के लिए जो हमने इसकी शेप देनी है उसके लिए एक इधर से घटा देगे धागा पीछे करेंगे और लास्ट में दो फंदे रहने तक इनको हम सीधा सीधा बना लेंगे आपर यह दो फंदे रहने पर आगे की साइड से स्लाइड आलके इन दो का एक कर देंगे और अब देखिएगा हमने यह वाला पार्ट एक बार में बनाना है और यह वाला हमारा बाद में बनेगा तो यहां तक के जो करेंगे और दो का एक कर देंगे फिर दागा पीछे करेंगे और लास्ट में दो फंदे रहने तक इनको सीधा सीधा बनाएंगे और लास्ट वाले दो फंदे में जो बचे है उनका दो का एक कर देंगे उल्टी सिलाही यहां पुरी उल्टी जाएगी अब आज यह इसकी सीधी सैड़ पर सीधी साइड पर फिर से हम धागा अपनी तरफ करेंगे और यहां से एक फंदा घटा देंगे इस कोलर घटाई के लिए तीन से चार फंदे हमें लगातार घटाने होते हैं उसके बाद तीसरी या चोथी सलाई पर तो अब इस सलाई को सीधा सीधा बुनते जाएंगे और लास्ट में दो का एक कर देंगे फिर उल्टी सलाई इसकी पूरी उल्टी जाएगे यह देखे फ्रेंट्स तीन फंदे लगातार घटाने के बाद अब इसमें मैं यहां फंदार नहीं घटाऊंगी यहां पर पहले फंदे को उतारिए या बनाएए यह आपकी अपनी मर्जी है इस सलाई को हम पूरा सीधा सीधा बुनते जाएंगे और लास्ट में यहां पर दो का एक कर देंगे उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे यह उल्टी सलाई बनाने के बाद धूए सब्धोग I am your athuf on . ब 이 दोट हुए यहां पर हर सीधी सलाइपर यहां 2 यहां दोट एक होता रहेगा ऐसे ही घडाई चलते रहेगे लेकिन इस साइप पर एप एक बार सीधी साइड पर फंदा घटाना है एक बार नहीं घटाना है इस तरह से करते हुए इसे आगे आगे बनाते हुए जाना है यह देखे फ्रेंड्स इस तरह से फंदे घटाते हुए हमने इसे यहां तक बनाया है आपके पॉंचू का जो बैक पार्ट है और यह जो फ्र जब आप इसे इस तरह से नाप कर देखेंगे, अगर आपका यह सिरफ इतना ही बनना बाकी है और यहां पर फंदे ज़्यादा हैं, क्योंकि हमें यहां पर चार से पाँच फंदे ही रखने हैं। क्योंकि इसकी जो length है वो बहुत ही कम बच्ची हुई है और फंदे हमने अभी बहुत जादा घटाने हैं सिर्फ चार से पांच फंदे रहने तक दोनों साइड से ऐसे ही फंदे अभम घटाते जाएंगे आप इसे नाप कर जरूर देख लिजेगा क्योंकि नापने के बाद ही आपको पता चलेगा कि इसकी जो length वो कितनी बाकी है और आपके फंदे अभी कितने घटाने बाकी है और अगर आपको ये लगे कि सिर्फ इस तरफ की घटाई करने से ही ये length पूरी हो जाएगे और हमारे चार से पांच फंदे बच जाएंगे तो आप सिर्फ इस साइड से लगातार घटाई कीजिएगा और इस साइड से वही तीसरी सलाई पर घटा दे जाएए जो इसके उल्टी साइड की सलाई होती है उस पर हमें फंदा नहीं घटाना होता है ये इसकी पूरी उल्टी ही बनती है अब ये देखेगा यहां से हमने ये वहां भी दोका एक किया फिर नेक्स्ट बार जब सीधी साइड आई तब भी हमने दोका एक किया है और अब ये इसकी तीसरी बार आ गई है अब ये फंदे हमें ऐसे घटाते हुए जाना है दोका एक इदर से कर देंगे बीच के फंदे सीधे बनाते जाएंगे और ये जो आरम होल वाली साइड है यह से दोका एक कर देंगे उल्टी स्लाइप फिर इसकी पूरी उल्टी बनेगी ये देखे फ्रेंड्स इस तरह से घटाते हुए यहां पर मेरे सिर्फ चार फंदे बचे हुए आप यहां पर सिर्फ चार या पांच फंदे ही रख लीजेगा इस साइड की घटाई आपको लग घटाने से आपके पूरे हो जाएंगे तब आपको ऐसे घटाते जाना है अब एक साइड की घटाई कंप्लेट हो चुकी है यह वाले जो चार फंदे हैं इनको हम सेप्टी पिन में डाल कर छोड़ देंगे यह देखे फ्रेंड्स इस तरह से इस धागे को मैंने चोटा सा का अब यहां पर आप दो का एक कर दीजिए क्योंकि बीच के जो फंदे हमने बाइंड ओफ करने थी वह हो चुके हैं जैसे इधर की घटाई की है ठीक ऐसे ही अब हमें इधर की करने है यह देखे दो का एक कीजिए और इस पूरी सलाई को उल्टा उल्टा बुन दीजिए क्य आप एक फंदा यहां पर सीधी साइड से ऐसे घटा दीजिए जैसे हम आरम होल के लिए घटाते आए हैं और पूरी सलाई को आप सीधा बनाते जाए फिर उल्टी सलाई पर एक फंदा यहां से घटाईए इस तरह से करते हुए तीन फंदे आपने वही लगातार घटाने है फिर आगे जैसे हमने इस पार्ट में एक बार फंदा घटाया था और एक बार नहीं घटाया था तो इसी तरह से घटाते हुए अब इस पार्ट को जैसे इसको बनाया है इसको मैं कम्प्लीट करके सिरफ 4 फंदे जब रह जाएंगे तब हमारा यह पूरा हो जाएगा तो ज जैसे मैंने ये बनाया ठीक ऐसे ही अब इसको भी मैं बना लिती हूँ, यह देखिए फ्रेंट जैसे घटाई इसकी मैंने इस साइड से की है ठीक वैसे ही मैंने यहाँ से इसकी घटाई कम्पलेट कर दी है, चार फंदे यहां पर हैं और चार फंदे यहां पर हैं 43 फंदे इसके बैक पार्ट पे हैं अब बैक और फ्रंट इसके दोनों पार्ट कम्पलिट हो चुके हैं अब आज यह इसकी बाजू पर क्योंकि पहले हमें इसकी बाजू कम्पलिट करने हैं उसके बाद ही इसके ये गले की बनाई होगी इसकी एक बाजू मैंने बनाकर complete की हुई है ये देखे इसकी बाजू में यहाँ पर मैंने 40 फंदे लिये हुए है फंदे इसमें मैंने डिजाइनर डाले हुए है फंदे डालने के बाद एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा इस तरह से करते हुए मैंने इस बॉर्डर को धाई इंच तक बना लिया है border ये हमारा दोनों side से एक जैसा बनता है क्योंकि जो फंदा यहां पर उल्टा होता है वो यहां सीधा हो जाता है जो इस side सीधा होता है वो यहां पर उल्टा हो जाता है border complete करने के बाद एक फंदा इस side से और एक फंदा इस side से बढ़ाया है फिर मैंने इसमें बीच में तीन सलाईयां बनाई हैं तीन सलाई बनाने के बाद एक फंदा इस सैड से और एक इस सैड से बढ़ा दिया है इस तरह से करते हुए यहां तक इसमें मैंने 80 फंदे बढ़ाई हुए हैं आप जिस किसी के लिए भी बना रही हैं आप उसके हिसाब स देख लीजिएगा बाजू को आप साथ साथ इस तरह से फोल्ड करके देख लीजिए जब आपको लगे कि बाजू की जो ये चोड़ाई है ये हमारी complete हो चुकी है तब आप इसमें फंदे बढ़ाना बंद कर दीजिएगा फंदे बढ़ाना बंद करने के बाद अगर आपकी बाजू की जो लैन था ये complete नहीं होई हो तो आपको इसे बिना फंदे बढ़ाई ही आगे बना लेना है तो इसमें यहां पर मैंने 80 फंदे किये हुए हैं और यहां तक ही मेरे इसमें ये फंदे बढ़ाई गई हैं अब आज ये की बाजू की जो लंबाई है इसका नाप कै आप जिस किसी के लिए भी बना रही हैं उसकी बाजू का नाप आपने ये देखिएगा हाथ का ये वाला जो हिस्सा होता है यहां पर आप इंची टेप रखिए और आरम होल के नीचे तक आप उसको नाप लेजिए जितने इंच की लंबाई हो बाजू को आप इस तरह से र बना लीजिए यहां पर ये मेरी ये देखिएगा यहां से यहां तक ये साड़े सोला इंच बने हुई है साड़े सोला इंच बनाने के बाद इसमें मैंने आरम होल की कटिंग की है तो ये देखिए असी फंदे यहां तक बने हुए हैं फिर मैंने इसमें ये सैकिन कलर लगा इसकी दूसरी बार्जू को भी मैंने यहां तक बनाया हुआ है यह हमारी यहां पर लगबग 16.5 इंच बन चुकी है आप दो सलाई पहले मैं इस वाइट कलर से बनाऊंगी अगर आप एक ही कलर से बना रही है तो यहां से आप इसकी आरम होल की कटिक शुरू कर दीजिए और आप इसी तरह से डबल कलर से बना रही है तो सीधी साइड से इसमें सैकिंड कलर जोइंट कर लीजिए और एक सलाई सीधी साइड से पूरी सीधी सीधी और एक सलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी उल्टी बना कर कम्प्लीट कर दीजिए उसके बाद इसमें हमें जैसे अभर यहां से हम करना कूछ होई क्योंकि यह जो रगलनत ही क्योंक होना है तो अब हम यहाँ पर देखिए एक और यह दो फंदे इस तरह से लेंगे बैक साइड से सलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे और इस सलाई को सीधा सीधा बुनते जाएंगे और लास्ट में जो दो फंदे बचेंगे उनमें आगे की सैट से सलाई डालके वहाँ पर दो का एक कर देंगे फिर उल्टी सलाई को पूरा उल्टा उल्टा बना देंगे यह देखे फ्रेंड्स उल्टी सलाई बनाने के बाद फिर से सीधी सलाई पर वही करना है इन दो फंदे में पीछे की सैट से सलाई डालके दो का एक कर देना है पूरी सलाई को सीधा बनाते हुए जाना है और यहां पर लास्ट में दो फंदे में आगे की सैट से सलाई डालके दो का एक कर देना है उल्टी सलाई पूरी उल्टी जाएगी ये फंदे आपको तब तक घटाते जाना है जब तक इसकी ये जो लेंथ है ये complete ना हो जाए ये देखिए मैं आपको इस बाजू को नाप कर दिखा देती हूँ ये बाजू और जो आपने back पार्ट या front पार्ट जो भी बनाया है क्योंकि बाजू हमारी last में ही बनती है आप इन्हें ऐसे नाप लीजिए ये देखिएगा इस तरह से इस बाजू की जो ये land है ये यहां तक पूरी हो जाएगी यहां तक ये पूरी होते time जब आपके जितने फंदे बचेंगे वहां पर आप इसे छोड़ दीजिएगा मेरे इसमें यहां पर 16 फंदे बचे हुई है आपके इससे कम भी हो सकते हैं इससे 1 दो फंदा आपका जादा भी हो सकता है इससे इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपके ये 12, 13 या 14 फंदे बस्ते हैं या 16 की बज़ाए 17, 18 बस्ते हैं तो भी कोई बात नहीं आपको इसे तब तक घटाते जाना है दोनों साइड से जब आपकी ये वाली जो ये साइड की लेंथ है और ये वाली जो साइड की लेंथ है ये बराबर हो जाएगे तो ये हमारी बाजू कम्पलीट हो चुकी है और इस वाली बाजू में अब मैं सेम ऐसे ही घटाते हुए इसकी लेंथ को कम्पलीट कर लेती हूँ फिर आपको इसमें गल्या बनाना बता देती हूँ इसके चारो पार्ट कम्पलीट हो चुके हैं फ्रंट, बैक, एक बाजू और ये इसकी दूसरी बाजू अब इसका गल्या बनाने के लिए हमें सबसे पहले इसका ये फ्रंट वाला पार्ट लेना होगा और ये देखिए, ये जो 5 फंदे हमने बाइंड ओफ की हुई है, इनको छोड़ के यहां से हम इसमें फंदे उठाना शुरू करेंगे क्योंकि अगर हम इस साइड से फंदे उठाते हैं, तो जो फंदे उठाने वाली लाइन है वो उल्टी साइड पर चली जाएगी, जो कि कॉलर गले में अच्छी नहीं लगती है क्योंकि जो कॉलर का गला है, वो फोल्ड होके इधर आएगा तो जो फंदे उठाने वाली लाइन है, वो कॉलर के नीचे दबनी चाहिए तो यहां पर हम इसमें अपना धागा अटेच करेंगे और इसके लिए फ्रेंट्स देखिए, आप या तो यह गला बुनने वाली जो सलाई होती है जो चार होती है, यह ले लीजिए, या अगर आपके पास यह राउंड नीडल हो तो यह ले लीजिए, मैं इसमें यह राउंड नीडल का इस्तेमाल करूँगी तो इस वाली सलाई से यह देखिए, यहां पर अब मैं धागा अटेच करूँगे इस चेगे पर और यहां से यहां तक 18 से 20 फंदे इसमें उठाने है अब धागा कैसे बांधना है, यह देखिए, इस तरह से लेके पहले एक फंदा ऐसे बुन लीजिए और यह जो धागा है इसे आप थोड़ा सा लंबा रख लीजिएगा क्योंकि अगर हम यहीं पर नोट लगा देते हैं, तो इस कोलर की जो फिनिशिंग है यहां पर अच्छी नहीं आएगी उसके बाद आप देखिए, एक फंदा आगे से और उठा लीजिएगा यह देखिए, इस तरह से यह तो फंदे होने के बाद, जब आप यह तीसरा फंदा उठाएंगे तब इसे थोड़ा टाइट पकड़ लीजिए, और यह जो छोटा धागा है इसको इनके यहां से आगे की तरफ दबा दीजिए, और फिर आप यह तीसरा फंदा उठा दीजिएगा फिर उसके बाद आप जब यह चोटा फंदा उठाएं, तो यह जो छोटा धागा है, देखिए इसको इसके यहां से ऐसे दबाईएगा और फिर इस फंदे को उठा दीजेगा फिर से जब आप next फंदा लेंगी जब तक यह खतम ना हो आपने ऐसे ही लेना है देखिए यहां तक आ गया और यह देखिएगा अब यह आपका बिल्कुल छोटा बच गया है इस वाले के साथ लेकर इन दोनों की नोट लगा दीजेगा चिससे यह यहां से खुलेगा नहीं यह देखिए फ्रेंट्स इस तरह से मैंने इसको यहां से बांद के और थोड़ा सा जो एक्ट्रा था उसे काट दिया है पांच फंदे हो चुके हैं यहां परलगबग 18 से 20 फंदे होने चाहिए तो म उसका यह स्पेस भी कम होगा तो उसमें फंदे भी आपके कम ही होंगे आप देख लिजेगा कि फंदे से फंदा थोड़ा सा मिला कर उठाना है छोटे बच्चे का है तो आप 12 से 15 फंदे उठा लीजिए और थोड़ा सा बड़ा है तो 16-17 उठा लीजिए और इतनी एज के लिए 20 तक फंदे और अगर आप अपने साइज के लिए बना रही हैं तो 25 तक आपके फंदे होने चाहिए अब देखे यह जो चार फंदे इस लाई पर हमने शोल्डर के छोड़े थे धागा अपनी तरफ कीजिए और इन चारों को इसमें बुनना है तो पहले यह एक फंद हमारे यह हो चुके हैं अगर आपके पास यह राउंड नीडल है तो सारे फंदे एक ही सलाई में आ जाएंगे और अगर आप इस गले वाली सलाई से बुन रही है तो आपको क्या करना होगा 24 फंदे तो अपके जैसे यह वाले होगे किसी और साइज में बना रही है तो जो भी आपके यहां से यहां तक के फंदे हो वाले उसके बाद हम यह बाजू उठाएंगे और बाजू उठाने के बाद यह देखिए यह इसका उल्टा हिस्सा है और यह सीधा है तो हम इसको ऐसे पलट लेंगे उल्टे की तरफ उल्टा करेंगे अगर इस वाली सलाई से बना लीजिएगा और ये जो आपके धागे आ रहे हैं इनको आप थोड़ा सा टाइट करके ऐसे और इनी के साथ आपस में बांद के इस छोटे वाले को काट दीजिए ये देखे फ्रेंड्स बाज्यू के फंदे भी हमारे सारे इसी में आ चुके हैं और अगर राउंड नीडल ना एक में ही आ जाएंगे बाजू के फंदे बनाने के बाद अब हम इसका ये बैक पार्ट उठाएंगे अब ये देखे ये इसका सीधा पार्ट है इसको ऐसे हम पलट लेंगे उल्टे की तरफ उल्टा करेंगे और ये वाले जो फंदे हैं अगर आपके फंदे इस तरह से हो ये वाली नोट इधर हो तो आप पहले फंदे पलट लीजिए और फिर इस तरह से उन्हें कर लीजिए उल्टे की तरफ सारे उल्टे होने चाहिए तो इसको हम सारे फंदे इसमें अब उल्टे उल्टे बुन लेंगे और अगर गले वाली सलाई से बुन रही है तो जैसे कि आधे फंदे आपने इस बाजू के लिए होंगे और आधे फंदे ये जो बैक पार्ट उठाया है हमने इसके फंदे एक सलाई में बुन लेने हैं उसके बाद फिर आपको तीसरी सलाई लेनी पड़ेगी उसमें भी आपको ऐसे ही ये करते जाना होगा तो अब मेरे पास रा वाली बाजू उठाएंगे एक बार फिर से देख लिजेगा हमने इसमें यहां से देखिएगा यहां से फंदे उठाना शुरू किया फिर चार फंदे शोल्डर के लिए फिर बाजू के लिए फिर ये बैक पार्ट के लिए और अब हम ये बाजू उठाएंगे इस बाजू में आपको थोड़े से लोज लगेंगे next लाई में ये बिलकुल tight हो जाएंगे इस वाले को और ये देखिएगा इधर से ये वाला जो धागा है इन दोनों को हम बान देंगे अगर आपके हर जगे पर दो-दो धागे इस तरह से आए तो आपको इसके साथ बानने की जुरूरत नहीं है इन दोनों को आप tight सा बान दीजिए ये देखिए फ्रेंट्स इस बाजो के फंदे भी अब हमारे इसी में आ चुके हैं अब हम क्या करेंगे ये जो इसका front part है और इसका ये वाला जो दूसरा हिस्सा है इसको उठाएंगे ये देखिएगा ऐसे अब आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ये उल्टे से उल्टा हो गया है चारो तरफ से उल्टा हो गया सीधे सिस्से सारे अंदर की तरफ चलेगे ये जो चार फंदे हमने पिन में लिये हुए हैं ये भी हम इसी में बुल लेंगे और इस वाले धागे को इसके साथ बांद के छोटे वाले को काट देंगे ये देखे फंदे यहां तक के फंदे हमारे इसमें आ चुके हैं अब बच गया इसका ये वाला पार्ट अब 20 फंदे हमने इस दूसरे पार्ट से उठाए थे तो 20 फंदे ही अब हम इस पार्ट में से ऐसे ही उठा लेंगे जो हमारे फंदे थी वो हमने उल्टे बुने हैं लेकिन जो हमने उठाई थे वो धागा पीछे करके और ये देखिए इस तरह से जैसे सीधा फंदा बुनते हैं ऐसे करके ये फंदे हम उठा लेंगे तो ऐसे करते हुए इस साइड से भी अब मैं ये 20 फंदे उठा लेती हूँ ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने ये सारे फंदे उठा लिया हैं यहां से हमने फंदे उठाना शुरू किया था और ऐसे राउंड में इस सारे पार्ट अटेच करते हुए लास्ट में हमारे यहां पर आकर पुख गई हैं यह पीच में जो पांच फंदे हमने बाइंड ओफ किये थे यह ऐसे ही रहेंगे अब इसको बुन्ना कैसे है यह देखिएगा यह वाला जो हिस्सा है इसको ऐसे पीछे लेज़ेए इन सारे फंदे को यह देखिए ऐसे करने के बाद जहां पर इसका यह एंड हुआ है फंदे उठाने का इसी वाले हिस्से को हम बुन्ना शुरू करेंगे अगर हम इससे इधर वाली साइड पर बंद करेंगे तो यह राउंड हो जाएगा और यह बंद हो जाएगा लेकिन अगर आपने ऐसे करना है यह देखिए यहां से जहां से हमारा यह एंड हुआ है इस फंदे को ऐसे बुन्ते जाएंगे आप इस बोर्डर को एक फंदा उल्टा या एक फंदा सीधा ऐसे भी बना सकती हैं पूरी सलाई या उल्टी उल्टी बना कर भी बना सकती हैं यह आपकी अपनी जोईस है एक कलर में बना सकती हैं डबल कलर में बना सकती हैं यह भी आपकी अपनी मर्जी है अब यह जो कोलर है यह मैं रेड कलर से बनाऊंगी लेकिन यह जो एक सलाई है यहां पर मैं अपना स टेकिन कलर जोइंट करूंगे, पहला फंदा उल्टा, दूसरा फंदा सीधा, यह देखिए इस तरह से, फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा, इस तरह से करते हुए, मैं इसमें ये एक सलाई वाइट से ही बनाऊंगी, उसके बाद मैं इसमें अपना जो रेड कलर मैंने लगाना है वो मैं इसमें अटेच कर दूँगे तो इसी तरह से एक उल्टा और एक सीधा करते हुए अब मैं यहां से और यहां तक आ जाऊंगे यह देखे फ्रेंट जब आप इसे यहां तक बुन लेंगी तो यह जब आपने जो पार्ट अटेच किये थी यहां पर यह बड़ा सा धागा आपको नजराएगा तो आपको इसके लिए क्या करना है इधर वाले फंदे के नीचे से इस तरह से एक फंदा उठा लेना है अब देखे मेरा तो यहां पर यह सीधा फंदा बन चुका है तो मुझे यहां पर उल्टा बनाना है आप अपने इसाब से यहां से यह बहुत अच्छे से अटेच हो जाएगा इतर अशली यहां से आप़ो यहां बना लिया इससे पर और अगर भी आपके आहिसे ही होगा इस को भी आपने इसी तरह से कर लेना है यह देखें फ्रेंड्स इस तरह से बनाते हुए इस सलाय को मैंने यहां तक बना लिया, अब आगे सिरफ मेरे 6 फंदे बचे हुए हैं, अगर एक ही कलर से बनाना हो तो बनाते जाएए, लेकिन अगर सेकंड कलर से बनाना है, तो मैं क्या करूँगी, इसे यहां से काट दूँगी, और इसके साथ मैं रेड कलर अपना जोइंट करूँग अब यहां पर यह वाला फंदा मैंने उल्टा बनाया हुआ है, तो अब मैं धागे को पीछे करूँगी, और इस वाले फंदे को यहां से सीधा बनूँगे, और यह जो नोट लगाई है, यह इसे सीधी साइड पर रखूँगी, क्योंकि यहां से कॉलर फोल्ड हो जाएगा फिनिसिंग उधर होनी चाहिए, धागा अपनी तरफ वही एक उल्टा और एक सीधा, ऐसे ही इसे मैं बनाते हुए जाओंगे, यह देखेगा, राउंड में हमारी एक सलाई कंप्लेट हो चुकी है, अब हम क्या करेंगे, यह वाला हिस्सा पकड़ेंगे, और जहां पर यह यही से इसे बुनना शुरू करेंगे, अब यह देख लिजेगा, यह फंदा इधर से उल्टा है, तो इधर यह सीधा होगा, इस पहले फंदे को आप उतार भी सकती हैं, और बना भी सकती हैं, यहां पर यह आपकी अपनी जोईस होगी, मैं हमेशा ही बना कर लेती हूँ, त फिर ऐसे बुनते आएंगे, फिर यहां पर आएगा, तो फिर यही से ट्रंड करके फिर ऐसे बुनते हुए जाएंगे, तो जितनी इस कोलर की लेंथ बनानी है, वो बना कर फिर आपको दिखाती हूँ, इसका यह कोलर बनके तयार हो चुका है, और यह पूरा बनाने के पर देखिएगा ये थोड़ा सा हिस्सा आपको नजराएगा आपको क्या करना है ये देखिए इस कोलर को आप ऐसे लिजिए और सुई में धागा डालके यहां पर एक बारिक सा टांका लगा दीजिएगा जिससे यहां पर इसकी ये फिनिशिंग आ जाएगी ठीक ऐसे ही आप करने के बाद ये इसका एक बाज्यू का हिस्सा ले लिजिएगा और एक इसका ये बैक पार्ट का हिस्सा आ गया यहां से यहां तक जो हमने इसकी आरम होल की कटिंग की है यहां से यहां तक बारिक बारिक टांके लगा कर इसको सील दीजिए फिर आप इधर वाला हिस्सा ल ठीक ऐसे ही आपने दूसरे वाली बाजू लेनी है यह देखिए इसको इससे मिला लीजिए एक बाजू में बैक पार्ट का हिस्सा आ जाएगा और एक बाजू में फ्रंट का आ जाएगा तो यहां से यहां तक और इसको यहां से यहां तक देखिए ऐसे मिल जाएगा यह इसक पार्ट सील के पिर इपसके आगे बताती हूँ की आगे इसको कैसे करना है ये देख़े फ्रेंट्स इस तरह से ये बाजू इसकी competitors और अरम होल में अटेच हो गयी हैं अब हमें क्या करना है ये देख़ेगा यहां से ये बाजू ऐसे लेंगे करेंगे और यहां से इसको सी कुछ धागा तो आपका ये वाला जो बचा होगा ये काम आ जाएगा फिर आगे आप एक्स्ट्रा और जोइंट कर लीजेगा और इसको यहां तक बाज्जू सिल जाएगी और ये देखिएगा ये जो हमने इतना पार्ट इसका ये जो बनाया था जहां से हमने फंदे बढ़ा और फिर ये वाला पार्ट इसका ओपन रहेगा तो मैं इसकी दोनों बाज्जू यहां तक ऐसे ही सील लेती हूँ ठीक ऐसे ही इसको सीलना है तेखिए फ्रेंट्स ये पोंचू बनके तयार हो चुका है इसके बैक पार्ट पे मैंने इस तरह से ये फूमन लगा दी हैं फ्र से लगाई हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ ये देखिए फ्रेंट्स इस तरह से आपको जितने ये लंबे लगाने हो उस हिसाब से आप धागे काट लीजीगा मैंने सारे धागे एक साथ काट लिए हैं और अगर आपको मैंने तो सिर्फ ये एक धागा काटके और कर लिया है और ऐसे फोल्ड करने के बाद फिर से इसको ऐसे पकड़ लिया है अब हम क्रोशिया लेंगे और यह देखिए इस तरह से इसको फोल्ड कर लिया है और यह क्रोशिया लेने के बाद सीधी साइड की तरफ से आप इसमें यह देखिए इस हुक को ऐसे डाल लेजिए और ये जो हमने इस तरह से इसको फोल्ड किया है और इस क्रोशिय में आप इस तरह से इसको हसा लिजिए क्योंकि ये आसानी से इसमें आसे आ जाएगा अब ये देखिए ये आ गया है अब इसके ये जो देखिए ये वाला जो बीच का होल है इसके अंदर से इधर वाले हिस्से को लेकर और इसके बीच में से ऐसे निकाल दीजे और ये नोट लग जाएगी और इसको टाइट कीज दीजे अब इसको आप ऐसे पकड़ लीजे और ऐसे करके एक नोट इस तरह से इसमें लगा दीजे इससे क्या होगा ये यहां से कभी भ है तो पूरे राउंड में लगाकर फिर आपको इसके फाइनल लुक इखाती हूं देखे ऊचा अगर यह पूरेको पसंद आया हो तो आप इस विडियो यह को यह फसक्राइस कीजिए आपने सभी रहा话 हिदा साश्य कहते है तेंक यू